नमस्कार स्टूडेंट्स, साथियों, सबसे पहले आप सभी को Law Order and Civil Rights YouTube channel की ओर से एनटीए UGC NET दिसंबर 2018 के लिए हार्दिक शुभकामनाएँ। How to success NTA UGC NET JRF दिसंबर 2018। सीबीएस, CBSE जो एग्ज़ाम लेती थी अब एनटीए ले रही है, तो उसके लिए हम आपको जो है दिसंबर 2018 में एग्ज़ाम में सक्सेस होने के लिए यानी 50 नंबर प्राप्त करने के लिए हम कुछ दिलचस्प बातें बता रहे हैं। अभी आने वाली दिसंबर महीना में एनटीए UGC NET JRF की परीक्षा होने वाली है। इसके लिए बहुत से स्टूडेंट काफ़ी मेहनत कर रहे हैं। हर कोई चाहता है कि वह इस परीक्षा में सफल हो जाए, लेकिन कुछ दोस्त ऐसे हैं जिन्हें तैयारी करने के लिए काफ़ी समय, काफ़ी कम समय मिल पाया है। अभी देखा जाए तो एक महीना बचा हुआ है। इस एक महीने में भी अगर हम चाहें तो सफल हो सकते हैं, लेकिन इसके लिए हमें कड़ी मेहनत की ज़रूरत है। साथियों, आज हम आपको कुछ ऐसी बातें बताएंगे जिनके द्वारा आप UGC NET में सफलता प्राप्त कर सकते हैं। इतने कम समय में पूरा सिलेबस पढ़ पाना बहुत मुश्किल है, तो ऐसे में क्या किया जाए कि कम समय में हम ज़्यादा अंक लें। इसके अलावा स्टूडेंट्स के मन में ये भी प्रश्न है कि जब हम एग्जामिनेशन हॉल में जाएं और हमें कंप्यूटर से प्रश्न पत्र प्राप्त हो जाए, तब हम किसको सबसे पहले हल करना चाहिए, कौन सा सरल है, कौन सा कठिन है, शुरू कहाँ से की जाए और अंत कहाँ से की जाए, ये बड़ा कंफ्यूजन वाला प्रश्न है। मुझे कई लोगों ने यूट्यूब के माध्यम से, फेसबुक के माध्यम से, हमारा जो Law Order and Civil Rights YouTube channel है उसके माध्यम से ये प्रश्न पूछे गए हैं। तो मुझे लगा कि आपको ये जानकारी देनी चाहिए कि हमें एक तो कौन से ज़्यादा तैयारी है हमारा और किसको पहले बनाना चाहिए। देखिए, एग्जामिनेशन हॉल में सबसे पहले पैराग्राफ रीडिंग पर ध्यान देना चाहिए। कुछ स्टूडेंट्स को पैराग्राफ राइटिंग बहुत ही आसान लगता है, फिर भी इसकी थोड़ी प्रैक्टिस करनी चाहिए। यह हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है क्योंकि 5 प्रश्न यानी कि 10 मार्क्स का सवाल है। पैराग्राफ रीडिंग किसी एकेडमी में नहीं सिखाया जाता है और न ही इसकी कोई विशेष प्रैक्टिस होती है। यह सब कुछ हमारे माइंड और अभ्यास पर डिपेंड करता है।
इसमें अच्छे मार्क्स ले पाएँ, इसके लिए हमें कुछ तैयारी कर लेनी चाहिए। जैसे न्यूज़पेपर, न्यूज़पेपर में जो संपादकीय दिया रहता है उसको पढ़ें, या फिर पिछले वर्ष के 10 से 15 पैराग्राफ रीडिंग को पढ़ें और समझें। चूँकि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं कि पैराग्राफ रीडिंग को पढ़कर नहीं जाते, उनको ऐसा लगता है कि पैराग्राफ, पैराग्राफ रीडिंग बन जाएगा। पैराग्राफ रीडिंग बन जाता है, सभी से बन जाता है, लेकिन समय ज़्यादा लग जाता है। इसलिए समय में बचाव करें, क्योंकि आपको 50 प्रश्न हल करना है। चूँकि आप जेआरएफ क्लियर करना चाहते हैं, 40 से 45 क्वेश्चन फर्स्ट पेपर में आपको लाना ही पड़ेगा यदि आप जेआरएफ का टारगेट रखते हैं। ये 20, 22, 25 प्रश्न में नहीं होगा, ये तो पासिंग मार्क है, न तो इसमें नेट क्लियर हो सकता है और न ही नेट जेआरएफ क्लियर हो सकता है। तो आपको 40 से 45 प्रश्न सही बनाना हो तो आप पैराग्राफ रीडिंग से प्रारंभ करें। पैराग्राफ रीडिंग को बार-बार पढ़ें, समझें और उसके भाव को समझें। जैसे संपादकीय आप पढ़ें, एक पैराग्राफ, दो पैराग्राफ, और उसके भाव को समझें, इसमें क्या भाव है, इसमें क्या तर्क है। इसके पहले आपको जो है पैराग्राफ रीडिंग को पढ़ने के पहले आपको एग्जामिनेशन हॉल में क्वेश्चन को पढ़ लें थोड़ा सा। यदि क्वेश्चन पढ़ लेंगे तो आपको समझ आ जाएगा कि जब पैराग्राफ रीडिंग करेंगे तो आपकी जो क्वेश्चन पूछा गया है उससे संबंधित जो भी चीज़ें आपके पैराग्राफ में दिखाई दे रहा है उसको माइंड कर लें और उसी को जो है टिक लगाते जाएं। ये है तरीका पैराग्राफ रीडिंग का। चूँकि क्या करते हैं हम, पहला पढ़ते हैं, फिर प्रश्न पढ़ते हैं, फिर प्रश्न पढ़ने के बाद में फिर एक बार पैराग्राफ पढ़ते हैं, फिर तीसरी बार क्या करते हैं, पैराग्राफ और क्वेश्चन को दोनों को मिलान करके देखते हैं, जिससे आपके 10 से 15 मिनट चला जाएगा और जिसके कारण से आपका जो अन्य प्रश्न है छूटने की संभावना है या हड़बड़ाहट होने की संभावना हो सकता है। तो इसलिए पहले क्वेश्चन को सरसरी तौर से पढ़ें और उसके बाद में पैराग्राफ को पढ़ते जाएं और उस पैराग्राफ में रुक जाएं और उस पैराग्राफ में जो बातें लिखा हुआ है और जो प्रश्न में पूछे गया है दोनों को मिलान करते हुए टिक मारते जाएं। ये है सही तरीका। पैराग्राफ रीडिंग के बाद हमें कौन से प्रश्न को हल करना चाहिए? सबसे बेहतर होता है पॉलिटी। दूसरा चीज़ है जो इंडियन पॉलिटी है, उस पॉलिटी को जो 10वां चैप्टर दिया हुआ है, 10वां चैप्टर को पढ़ें। इसमें भी आपका जो है 3 से 4 प्रश्न पूछा जाता है। तो आपको पॉलिटी में 3 बातें हमेशा ध्यान रखना है। एक तो फंडामेंटल राइट्स को थोड़ा सा पढ़ लें, दूसरी बातें प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट के जितने भी राष्ट्रपति के बारे में बताया गया है, जो जो प्रोसीजर है उसको पढ़ लें। और तीसरा चीज़ है संसद, संसद के जो प्रोसीजर है उस प्रोसीजर को देख लें। ये तीनों चीज़ों में से तीन प्रश्न पूछा जाता है। उसके अलावा आप जो है हायर एजुकेशन से रिलेटेड जितने भी कमीशन बने हुए हैं, कमीशन के उद्देश्य को देख लें, क्योंकि उन्हीं में से प्रश्न पूछा जाता है, और वो भी करंट एक साल पहले का, एक साल पहले का कौन सी कमीशन गठित किया गया है, उसका उद्देश्य क्या है। उसके अलावा जो टर्म एब्रीवेशन है, जैसे नेक, नेक का फुल फॉर्म जानना चाहिए, नेक का क्या काम है। उसके अलावा नेशनल एवं इंटरनेशनल ग्रेडिंग सिस्टम को पढ़ लें, मतलब टॉप यूनिवर्सिटी कौन सा है इंटरनेशनल लेवल में, वर्ल्ड लेवल में और नेशनल लेवल में टॉप यूनिवर्सिटी कम से कम थ्री को आपको जो है पढ़ ले। उसके अलावा जिन्होंने, जिस संस्था ने ये टॉप यूनिवर्सिटी की घोषणा किया है उसके बारे में आप उसको जो है पढ़ सकते हैं। दूसरा जो प्रकार का जो पांच प्रश्न है आपका सही हो सकता है। तीसरा जो प्रश्न आपको पकड़ना है, तीन चीज़ें साथ साथ होता है, एक तो टीचिंग एप्टीट्यूड, रिसर्च एप्टीट्यूड और तीसरा कम्युनिकेशन। ये तीनों में से आपको जो है पंद्रह प्रश्न ये बन जाएगा आपका। आपको क्या करना है, टीचिंग एप्टीट्यूड और रिसर्च एप्टीट्यूड और कम्युनिकेशन एप्टीट्यूड में जो चार ऑप्शन दिए रहते हैं एक प्रश्न का, उसमें से आपको ढूंढना है एक सर्वश्रेष्ठ ऑप्शन, और वो भी पॉजिटिवली, उसमें सकारात्मक सकारात्मक भाव होना चाहिए। और तीन ऑप्शन में से एक ऑप्शन जो है सबसे बेहतर होगा, ऐसे ऑप्शन को चुने। तो यदि मान लीजिए आपको जानकारी भी नहीं है इसका आंसर, प्रश्न का आंसर, तो बेहतर ऑप्शन को चुनेंगे, तुक्का भी मारेंगे तो सही होगा। ये तीनों चीज़ों को आपको जो है बारीकी से पढ़ लें। जैसे टीचिंग एप्टीट्यूड में मतलब kinds of teaching, types of teaching जिसको कहते हैं, teaching process, teaching effective teaching method, इसको आपको ज़्यादा ध्यान देना है। रिसर्च मेथोलॉजी में टाइप्स देख लें, प्रोसेस देख लें, टाइप और प्रोसेस बहुत जरूरी देखें और स्टेप देख लें। ये तीनों चीज़ों को, तीनों चीज़ों में से एक एक प्रश्न जरूर पूछा जाता है। उसके वाला, उसके अलावा जो कम्युनिकेशन स्किल्स हैं, जो बेस्ट कम्युनिकेशन होता है वर्बल नॉन वर्बल में से, और कुछ तकनीकी दिया रहता है, उस तकनीकी को आपको जो है, भाव को जो है आपको जो है पढ़ना चाहिए, तैयारी करना चाहिए। और उसके बाद इसमें भी कम्युनिकेशन में भी एक बेहतर प्रश्न पूछा जाता है। इसके अलावा कंप्यूटर से रिलेटेड पांच प्रश्न, इसको भी हल कर ले। कंप्यूटर से संबंधित एब्रीवेशन पढ़ ले, आपके कीवर्ड पढ़ ले, इनपुट आउटपुट, चीज़ें पढ़ ले, उसके बाद हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के बारे में पढ़ ले। मैंने बताया हूं कि बाइनरी से डेसिमल, डेसिमल टू बाइनरी कैसे चेंज करना है, ये बहुत ही दो-दो मिनट में बनता है। इसको आपको तैयारी करनी है। इसके बाद आपको आना है कि इन्वायरमेंटल साइंस में आना है, इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन, पॉल्यूशन, इसको आपको बनाना चाहिए। उसके बाद सबसे लास्ट में आप जो है मैथमेटिक्स को पकड़ें। मैथमेटिक्स में सबसे पहला जो है सीरीज, जो नंबर सीरीज दिया रहता है, वर्ड सीरीज दिया रहता है, उसको बनाएं। फिर उसके बाद में रिलेशनशिप, ये भी बन जाता है, थोड़ा सा ध्यान दें तो बन जाएगा। फिर उसके बाद में आपको जो है डाटा इंटरप्रिटेशन पर ध्यान देना चाहिए। सबसे लास्ट में डाटा इंटरप्रिटेशन, इसको आप ध्यान देते हैं तो मुझे नहीं लगता कि 40 से 45 क्वेश्चन नहीं बनेगा। साथियों, ये जो हम आपको बता रहे हैं कि सबसे महत्वपूर्ण है, जो किसी भी स्टूडेंट की एनटीए यूजीसी जेआरएफ क्लियर करने में बहुत ही हम अहमियत रखता है, वह है पिछले कम से कम 5 सालों के पेपरों को रिवाइज करना, उनके हर एक प्रश्न पर गौर करना, क्योंकि जब आप पिछले प्रश्न पत्र करोगे तो उनमें आपको काफ़ी कॉन्सेप्ट दिखाई देंगी जो आपने नहीं तो कभी बुक्स में पढ़े हैं और न ही कभी किसी टीचर ने आपको बताया है। तो उनके बारे में आप इंटरनेट पर सर्च कर सकते हो। जब हम पिछले साल के पेपर करते हैं तो हमें बेसिक आइडिया लग जाता है, एग्जामिनर कौन से टॉपिक से किस तरह के प्रश्न पूछ रहा है। UGC NET में एक पर्सन बार बार रिपीट नहीं होता, कोई भी क्वेश्चन जो है बार बार रिपीट नहीं होता, लेकिन उस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड सवाल बार बार रिपीट होते हैं। तो साथियों, अगर आपके पास टाइम है तो आप जरूर एक बार पिछले प्रश्न पत्र को देख लीजिए। पिछले प्रश्न पत्र रिवाइज करने के दौरान हो सके तो आप यह कोशिश कीजिए कि आप सब्जेक्ट वाइज उनको रिवाइज कीजिए। मान के चलिए आप पेपर फर्स्ट में रिसर्च पढ़ रहे हैं और आपने रिसर्च का लेसन पढ़ लिया है, उसके बाद पेपर फर्स्ट की सॉल्ड बुक उठाएं और उसमें रिसर्च जितने भी क्वेश्चंस दिए हैं उनको पढ़िए। उनमें देखिए कि क्या नई चीज़ें उन्होंने पूछी है जो आपने अभी तक नहीं पढ़ी है। दोस्तों, यह कुछ बातें थी जो आपको UGC NET में सफल होने के लिए हमने आपको बताए, और हम आशा करते हैं कि आप इन बातों पर ध्यान देकर अपने एग्जाम में ज़रूर सफल हों। आप सभी को एक बार फिर से law order and civil rights की तरफ से एनटीए UGC NET दिसंबर 2018 के लिए हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। साथियों, इसको अमल करें और इसी का अनुसरण करेंगे तो मुझे पूरा विश्वास है कि आपका नेट भी हो जाएगा और जेआरएफ भी हो जाएगा। साथियों, आप हमारे चैनल को पसंद करते हैं इसलिए लाइक भी करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। साथ ही साथ यदि सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करना ज़रूरी नहीं है, आप चाहे तो सब्सक्राइब करें। और यदि आप हमारे चैनल के साथ में रेगुलर रेगुलर बना रहना चाहते हैं और आप एक बेहतर जीवन, एक बेहतर सपने को जो है पूरा करना चाहते हैं तो ही सब्सक्राइब करें, अन्यथा स्थिति में सब्सक्राइब करके हमारे चैनल के मान को बढ़ाने के बजाय आप घटाएंगी। जब आप हमारे वीडियो को देखते नहीं हैं, देखेंगे ही नहीं, तो सब्सक्राइब करके क्या फ़ायदा। ऐसे व्यक्ति सब्सक्राइब न करें। Thank you.